नमस्कार सभी असुपालक भायों का मैं सुमेराणिया स्वागत करता हूं आपके अपने यूटूब चेनल MP होर्स वर्ल्ड में आज आए हम महस्वर महस्वर यादव इस्टेट फार्म पर जहां अंकल जी बहुत ही अच्छे जानवर रखते हैं नमस्कार अंकल जी पहले तो ही जानवर ऑपन कर रखा है अभी नया इस्टेट फार्म खुला है और बहुत ही अच्छी प्रोग्रेश है में इतने नय yastate फार्म पर इतनी जल्दी कोई अच्छी प्रोक्रेश नहीं देखिये की अपकள लिए यह जानवर के लिए नए जानवर बन भी रहें जी अंकल जी अभी आपके पास में जो सुन्दर पचकल्यान घोडी खड़ी है इसकी क्या हाइट है अंकल जी चोसट इची जी और ये अभी प्रेगनेंट है रुद्राक्ष घोडा खेंपूर जी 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 रुद्राक्ष घोडा खेंपूर वाला जो की बहुत ही अच्छा इस्टेलियन है राज गीना का बेटा है हो और बहुत ही सांदार घोडा है और उसकी रिजल्ट भी काफी सांदार है उससे ये प्रेगनेंट है कितने म दसवा मेना चल दा और काफी अच्छी इस्ट्रेक्चर की जो एक ब्रूड मेर रहती है मेरे हिसाब से घोडी की बहुत अच्छी लेन थे बहुत अच्छी कंडिशन है तो यही मनोकामना रहेगी कि अंकल जी के इस्टेट फार्म पर एक बहुत ही सांदार रुद्राक्षी का जो भी रिजल्ट आए वो आए जी आपको कहां से लगा था अंकल जी यह शोक यह शोक सलीम भाई शाह है हमारे मेत्र जी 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 अच्छा एक घोड़ी के चक्कर में पूरा इस्टेट फार्म खोलना पड़ गया जी जी खोड़े अभी बाहर भी गये जी पनेख का जोड़ी जी उपार एक बार अपना भी छोटा सा परिशह दे नगा आपको घोडो का सोग है ना जी जी बहुत ही सांदार कलेक्शन है एक बार आपके मोबाइल नंबर भी बता देंकल जी कभी किसी को कॉंटेक्ट करना रहा जी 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 अभी आप के यहां पर सो में लगाने के लिए कोई बच्चे रेडी हो रहे हैं अब पास में एक समुनदर का है नुकड़ा बच्चा जी एक प्रभात लाइन से है बच्चा विजेराज जी और गो दो बच्ची आए जी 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 उनको आप सो के लिए रेडी कर लिए और एक मेरे पास में ग्रेट गेमलर का बच्चा कानुनगो का बच्चा नवाब जी जी यह चाचट इंची है दूत आपे बाकी सब अधन्त बच्चे बाकी सब अधन्त बच्चे है जी जी बहुती सांदरें जी तो अभी कौन से सो में लगाने के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आघले साल भी सारंग खेडा महराश्ट में आयते अंकल जी और इस बार भी शारंग अस्व और जिस भाई को मिलना है जो मेले में आए वो अंकल जी से जरूर मिले और कमेंट करके जरूर बताएं कि इनके जानवर केसे लगे आपको पार्ट वाइज एक एक जानवर की डीटेल और वीडियो देखने को मिलेगी है ठीक है अंकल जी धन्यवाद